मध्य प्रदेश जहां भारतिया रेल लेकर आई है खुश्खबरी अब रेल जोड़ेगी गती को शक्ती से विकास को आत्म निर्भरता से प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के दूर दर्शी नेत्रित्म में भारतिय रेल ने दिया मध्य प्रदेश का पहला और देश का दूसरा विश्वस्तरिय रेलवे स्टेशन रानी कमलापती रेलवे स्टेशन एरपोर्ट की तर्ज पर बने इस स्टेशन में है नाचुरल लाइट और वेंटिलेशन वाला विशाल एर कॉनकोर्स और मनमोहक ग्लास फसाद बाला 36 मीटरूजा टर्मिनल वेटिंग लाउंज, AC डॉमिटरी, AC रिटारिंग रूम, VIP लाउंज, काफेटेरिया, रीटेल शॉप, लिफ्ट, एसकलेटर, ट्रेवलेटर, राम्प, मॉडर्न प्लाटफॉर्म, कवर शेड और पार्किंग जैसे सुविधाउं से बढ़ रही है स्टेशन की उपयोगिता फाइव स्टार जी एम रेटिंग बाले इस ग्रीन स्टेशन पर है CCTV कैमरा, फ्री वाइफाई, आधुनिक यात्री सूचना प्रणाली, केंद्री कृत स्काडा कंट्रोल रूम, और modern फायर फाइटिंग सिस्टम, भविश्य में इसी स्टेशन पर होगा भोपाल मेट्रो और बस कॉरिडोर का एकी करण, और इस स्टेशन कॉंपलेक्स में कमर्शल बिल्दिंग, मॉल, हॉस्पिटल और होटेल, इन सारी सुविधाओं से बच्चे हों या महिलाएं, भुजुरुगों या बिजनस यात्री, पारिवारिक सफर पर निकला परिवार हो या कोई भी पैसेंजर, हर किसी को मिलेगा यहां modern atmosphere, शौपिंग का अनुभव, एंटर्टेन्वंट के भिन भिन विकल, सुरक्षा, आरोग्य सेवाएं, आधुनिक प्रतीक शालाएं, गुणवत्ता युक्त और स्वादिष्ट आहार का आनन्द। साथी भारतिये रेल ने किया है भुपाल बर्खेडा के बीच 47 किलोमेटर लंबी तीसरी लाइन का निर्मान, जिससे होगा दिल्ली चेन्नाई अथी व्यस्त रेल रूट का परिचालन सुगम और बढ़ेगी इस रूट पर रेल की कती। इसी श्रिंखला में इको फ्रेंडली यात्रा के लिए गुना ग्वालियर 227 किलोमेटर रेल लाइन का विद्यूति करण भी किया गया है। इसके साथ ही भारते रेल विकास की गती को और तेज कर रही है इंदोर और उजयन के बीज दो नई मेमू पैसेंजर ट्रेन जिससे मिलेगी यात्रियों को इंदोर उजयन के बीज नई सुविधा। प्रधान मंत्री जी ये सभी विकास कारे राश्ट्र को समर्पित कर रहे हैं। री डेवलप्ट रानी कमलापती रेलवे स्टेशन। गुना ग्वालियर रेलखंड का विद्यूतिकरण। होपाल बरखेडा रेलखंड का तिहरी करण। आमान परिवर्तित एवं विद्यूतिकरण फतेहाबाद चंदरावती गण्ज उजैन ब्राटगेज रेलंड। आमान परिवर्तित एवं विद्यूतिकरण मठेला निमार खेडी ब्राटगेज रेलखंड। और दो नई मेमू पैसेंजर ट्रेन्ध नित्विखास का नवसंदेश नए भारत का बदलता मध्यप्रतेश